How to से नो में सेल्फ कंट्रोल भी आता है, यानी जब तक आप अपने आप को सही जगह पे यस और नो नहीं बोल सकते, आप किसी और को क्या बोलेंगे ना। ये फर्स्ट स्टेप होता है बल्कि कि आपको खुद समझ आनी चाहिए कि मैंने कैसे अपने आप को नो या यस बोलना है। तो सेल्फ कंट्रोल के साथ अब जो एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है हमारा, वो है अपनी हैबिट्स को मैनेज करना। जो इंसान अपने आप को यस और नो बोल सकता है क्लैरिटी से, वो बैड हैबिट्स को ख़त्म कर सकता है और गुड हैबिट्स को इनकॉर्पोरेट कर सकता है। यानी अगर किसी को कोई टाइम मैनेजमेंट का मसला है, वो उसको ठीक कर सकता है। अगर किसी का कोई डाइटिंग का है चैलेंज, वो उस पर अपने आप को मैनेज कर सकता है। अगर कोई एक्स्ट्रा स्पेंडिंग कर रहा है, उसको भी ठीक किया जा सकता है। हैबिट्स जो होती हैं उन पे हमें वर्क करना होता है, क्योंकि ये हमें पर्सनली अफेक्ट करती हैं, हमारे इर्द गिर्द अफराद को अफेक्ट करती हैं, हमारे काम को अफेक्ट करती हैं। तो हम ये नहीं कह के बैठ सकते कि मैं क्या करूँ, मैं तो बस ऐसी ही हूँ, लोग मुझे इसी तरह से एक्सेप्ट करें। हमें अपने ऊपर कांस्टेंट वर्क करना होता है। अब इसके लिए यहाँ पे सिक्स स्टेप्स हैं कि आप अपनी हैबिट्स को कैसे चेंज करेंगे। पहला स्टेप जो है वो ये है कि आपने आइडेंटिफाई करना है कि मुझे किस हैबिट को चेंज करना है। यूजुअली हम क्या करते हैं कि हम एक जनरल सी बात सोचते हैं, और जब जनरल सी बात सोचते हैं तो फिर हम उसको कैरी नहीं कर पाते। जैसे बच्चों के मामले में भी हम अक्सर इस तरह की बात कहते हैं, बिहेव करो, लेकिन बच्चे को हम कोई पिन पॉइंटेड चीज़ नहीं देते, एग्जैक्ट कौन सा बिहेवियर कैसे चेंज करूं। इसलिए आप देखें जब बच्चे टीनेज में आते हैं तो कभी-कभी जब वो आपसे किसी बात पे बहस करते हैं या नाराज़ होते हैं तो वो भी आपको एक जनरल स्टेटमेंट देते हैं, आप मेरी बात नहीं सुनती। अच्छा, आपके दिमाग में वो बातें आ रही होती हैं जो आप इतनी सारी मानते हैं और आप कंफ्यूज हो रहे होते हैं, और जब आप उनसे पूछते हैं मैंने आपकी कौन सी बात नहीं मानी, तो वो उनको ये नहीं समझाना आता कि आपने मेरी ये बात नहीं मानी, वो इस तरह भी कहते हैं you will not understand, आपको नहीं समझ आएगी। तो हम अपनी आदत बनाएं कि हमने जब भी कोई हैबिट अपनी ठीक करनी है तो एग्जैक्ट किसी बिहेवियर के बारे में सोचना है कि मेरा चैलेंज क्या है, पिन पॉइंट करना है बिहेवियर को, यहाँ पे ये अनडिजायरेबल मेरी कोई हैबिट है और मुझे इसको ठीक करना है। फिर आपने ये देखना है ये कितनी दफ़ा होता है, how frequent it is. कई दफ़ा अगर आपको एक ऐसा बिहेवियर पिक कर रहे हैं जो बहुत फ्रीक्वेंट नहीं है तो मे बी अभी आप उसके ऊपर फोकस ना करें, अनलेस आपको लगे कि वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप उस पर फोकस कर रहे हैं जो ज़्यादा फ्रीक्वेंट है। आपको ये भी तो अंदाज़ा होना कि कितनी दफ़ा आप कर रहे हैं, उसकी ड्यूरेशन क्या होती है, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है, उसकी इंटेंसिटी क्या होती है, उसका रेट क्या होता है। फिर आपने ये देखना होता है कि जो वो बिहेवियर आपने चेंज करना है उसके साथ चेन ऑफ इवेंट्स क्या चल रहे होते हैं।
किसी ख़ास शख्स के साथ होता है, किसी ख़ास सिचुएशन में होता है, आ, किसी ख़ास मौके पे होता है, कोई ख़ास बात आपके लिए ट्रिगर बन जाती है, क्या चीज़ उस तरफ लीड करती है। ये पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप, अब आपने अपनी नीयत पे काम करना है, क्योंकि अगर आपकी इंटेंशन ही नहीं है इस बिहेवियर को चेंज करने की, तो आप कैसे चेंज करेंगे? और दोबारा वही बात होगी कि जो आपने अपनी नीयत पे काम करना है तो बहुत एग्जैक्ट नीयत आपको रखनी पड़ेगी। एक किस्म की स्टेटमेंट लिखी अपने सामने कि मैं क्या करना चाह रही हूँ, और जब आपकी स्पेसिफिक वो कोई एक इंटेंशन आ जाएगी, स्टेटमेंट आ जाएगी, तो आपके लिए आसान हो जाएगा ना उसको कैरी आउट करना। फिर आप ये करते हैं कि उसको लिखते भी हैं और आप किसी इंसान से शेयर भी कर लेते हैं। और शेयरिंग कोशिश करनी चाहिए किसी ऐसे इंसान से कर लें जो आपको थोड़ा सा मॉनिटर भी कर सके। यानी घर में let's say आपने कहा कि मैं टाइम पे काम करूंगी, तो अब अगर आपने अपने बच्चों को बता दिया, हस्बैंड को बता दिया, वो आपको बार बार रिमाइंडर देते हैं, आपने तो ये इस वक्त नहीं किया। खाने का ही देख लें, आप अनाउंस कर दें कि मैं मीठा नहीं खाऊंगी और अब आप फ्रिज खोल के मीठी चीज़ निकाल रहे हैं, घर के अफराद आपको फ़ौरन रिमाइंडर देंगे कि आपने तो कहा था मैंने मीठा नहीं खाना, और फिर ना चाहते हुए आप उसका पोर्शन साइज कम कर देते हैं।
मैंने अपने बच्चों का रात को चाय नहीं पीती, तो जैसी मगरिब जल्दी हो जाती है तो मम्मा आप तो रात को चाय नहीं पीती, फिर आपने क्यों बनाई है? बहुत रिमाइंडर्स मिलते हैं।
ऐसी चीज़ का टारगेट सेट करें जो आप जल्दी हासिल कर सकें। यानी अगर एक चीज़ ऐसी है जो कि बहुत साल बाद आनी है, जैसे जो लोग डाइटिंग करते हैं तो जब वो कहते हैं मैंने वज़न कम करना है, तो वज़न फ़ौरन नहीं कम होता। इसीलिए लोग फिर वो कीटो और पता नहीं कौन कौन सी एबनॉर्मल डाइट्स करते हैं कि जल्दी से हम वज़न कम करें, क्योंकि उनको सेंस ऑफ फेलियर बहुत जल्दी आ जाता है। तो अगर आप अपने लिए कहते हैं कि मसलन मैंने एक टारगेट सेट किया है कि मुझे वज़न ही कम करना है, अब एक्चुअल वज़न तो कम होगा छः महीने साल में, लेकिन डे बाय डे मेरे अंदर क्या चेंज आएगी, मेरी वेलबींग कैसी होगी, ब्लोटेड फीलिंग कम हो जाएगी। आपने अगर कोई भी छोटा सा टारगेट सेट किया कि अभी राइट now मैं इससे मुझे ये फ़ायदा होगा, तो आपके लिए आसान हो जाएगा। फिर ये कि आपने ऐसा टारगेट सेट करना है जिससे चांसेस ऑफ सक्सेस ज़्यादा हो। अगर पहले से ही आपको लग रहा है कि आप वो नहीं कर सकेंगे तो कोई और टारगेट ढूंढें जो आप अकम्प्लिश कर सकें। अगर आपने पहले ही इतना मुश्किल टारगेट कर लिया, मसलन अगर आपसे पढ़ाई नहीं की जा रही, आपकी हैबिट है कि आपसे किसी खास खास टाइम पे नहीं पढ़ा जाता, और आपने अपने आप को फोर्स किया कि मैंने इसी टाइम पे पढ़ना है, तो वो आपके लिए डिफिकल्ट टारगेट होगा, आप अचीव नहीं कर सकेंगे। जैसे मेरे पास जब लोग आते हैं कि हमसे फिजिकल एक्टिविटी नहीं की जाती, वॉक करने को दिल नहीं चाहता, तो मैं उनको जब कहती हूँ कि आप ऐसे करें, हर एक घंटे में जब आप जाग रहे हैं तीन मिनट वॉक कर लें, अच्छा बस ये? मैं कहती हूँ हाँ। यानी आप कोई भी अपने लिए कोई एक्टिविटी बना सकते हैं जिससे आपको सक्सेस मिलनी चाहिए कि आपको एक अच्छी फीलिंग आए कि मैंने ये काम कर लिया।
हिफ्ज़ का किया जाता है, चाहे छोटे बच्चे या बड़े, आखिरी पारे को ज़्यादा अहमियत दी जाती है, क्योंकि वो छोटा होता है तो बंदे को होती है कि मैंने ज़्यादा याद करें। अब निस्बत इसके सूरह बकरा याद करनी शुरू कर देना, वो इतनी जल्दी कंप्लीट हो और तो छोटा छोटा।
एग्जैक्टली। मीठा खाने का शौक है आपको, तो अब आप सिर्फ ये कहते हैं कि अच्छा मैंने चख लेना है सिर्फ, तो अब आप सिर्फ चख लेते हैं, पर कहाँ आप पूरा खा रहे हैं। अब अपेरेंटली लोग आपको कहेंगे तुम तो अभी भी मीठा खा रही हो, लेकिन आप उसको चख रहे हैं, आपने उसकी क्वांटिटी जो है उसको कम कर दिया। फिर आहिस्ता आहिस्ता आपकी फिर क्रेविंग भी जो होती है वो कम होनी शुरू हो जाती है। फिर तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपने सिचुएशन का पूरा एनालिसिस करना है और आपने देखना है जो काम आप नहीं करना चाह रहे उसको मुश्किल बना देना है और जो सही काम है उसको आसान बना देना है। यानी कुछ ना कुछ तब्दीली ऐसी लेकर आनी है कि वो आपके लिए आसान हो जाए। मसलन फ्रिज में मीठी चीज को इतनी मुश्किल जगह पे रख दें, फ्रीजर में डाल दें, नजर ना आए, शेल्फ में से निकालनी पड़े, कोई दूसरे कहीं जाके फ्लोर पे कोई फ्रीजर पड़ा हुआ है उसके अंदर डाल दिया, फ्रिज में डाल दिया, सामने क्या रखें, हेल्दी चीजें रख लें। सामने हेल्दी चीजें होंगी तो ऑटोमेटिकली आप कर लेंगे। और ये सोचना कि अच्छा वो फलां जगह जाके बुक शेल्फ में से यहाँ से निकाल के किताब पढ़ूंगी तो अच्छा चलो कल से करूंगी, लेकिन अगर कोई ऐसी चीज़ अपने बेड साइड पे रखी हुई है तो वो जल्दी उठा लेंगे और वो पढ़ लेंगे। तो उसके लिए थोड़ी सी हिंड्रेंस कहीं ना कहीं जो है वो पैदा कर दें। जैसे कुछ लोग होते हैं जब उनको कहा जाता है कि अपने कमरे की सफाई करो तो वो ओवरवेलम इसलिए होते हैं कि उनकी क्लोजेट में जगह कम होती है, चीज़ें ज़्यादा होती हैं, और उनको ये फीलिंग आती है कि या अल्लाह अभी तो मैंने सफाई की, दो दिन में फिर ये ख़राब हो जाना है। वो उसको कैसे आसान बना सकते हैं? वो कोई ऐसे ऑर्गेनाइजर्स खरीद सकते हैं, एक कोई एक्स्ट्रा क्लोजेट रख सकते हैं जिसमें वो फिर दूसरी चीज़ें डाल दें, तो उससे क्या हो जाएगा कि फिर आइंदा के लिए उनके लिए काम करना आसान हो जाएगा। जो स्टिमुलस आता है हमारी तरफ उसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन हम अपने रिस्पॉन्सेज को कंट्रोल कर सकते हैं। हम अगर अपने आप को बताएं कि जो गलत रिस्पॉन्सेज हैं, जो मेरी बैड हैबिट को बढ़ाएंगे, मैंने उसको मैनेज करना है, उस पर मैंने अपने आप को यस बोलना है, नो बोलना है, नो बोलना है। फिर अपने आप को कहीं कहीं पेनल्टी भी दे दें। इस पेनल्टी को ज़्यादा नहीं यूज़ करना। मैंने दीनी लोगों में बहुत देखा है, क्योंकि ऑलरेडी हमारे अंदर सज़ा जज़ा का कॉन्सेप्ट बहुत स्ट्रांग होता है, हम हर वक्त आखिरत की अकाउंटेबिलिटी के हिसाब से कामों को सोच रहे होते हैं, लेकिन इसकी वजह से बहुत से लोगों को मैं देखती हूँ कि वो इतना ज़्यादा गिल्ट में होते हैं, वो सारा दिन ये कह रहे होते हैं मेरे से ज़्यादा बड़ा गुनाहगार नहीं है, और उसकी वजह से वो कोई बहुत से हेल्दी काम भी करने छोड़ देते हैं। गलती किससे नहीं होती, हर एक से गलती होती है।
और इसी तरह से जो डिज़ायर्ड बिहेवियर होता है उसमें हम क्या करते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता उसके स्टेप्स को बढ़ाना शुरू कर देते हैं, यानी उसके स्टेप्स को ब्रेक डाउन करके लिखा करें, पहले ये करना है, फिर ये करना है, फिर ये करना है, फिर ये करना है। जब तक आपका पहला स्टेप ना हो दूसरे स्टेप पे ना जाएं, और परफेक्शनिज्म में भी ना जाएं। एक टारगेट सेट करें कि इतनी देर में ये वाला स्टेप अचीव कर लेना है, फिर अगले पे चले जाना है, फिर उससे अगले पे, फिर उससे अगले पे। तो इस तरह से आसानी होती है। हम इस मामले में बहुत इम्पेशेंट लोग हैं। हम पता है क्या कहते हैं, अगर कोई हमें कहता है कि मसलन मैंने वजन कम करना है, तो कोई कहता है कि हाँ इंशाल्लाह दो साल में आप इतना वजन कम है। दो साल नहीं, नहीं दो साल में नहीं। बच्चे को पढ़ाना है, अच्छा बच्चे की वीक एरियाज को आप इसी तरह साल डेढ़ साल में ठीक कर लेंगे, नहीं ये तो बहुत बड़ा टाइम है। काउंसलिंग के लिए मुझे जब लोग अप्रोच करते हैं तो मैं उनको कहती हूँ कि आपका मसला कम अज़ कम साल में, कम अज़ कम साल में ही हल होगा। कहते हैं ये तो बहुत लंबा टाइम है। और कई दफ़ा वो बाद में आते हैं तीन साल बाद भी, तो वो वही बल्कि उससे ज़्यादा ख़राबी की तरफ होते हैं। वो उस टाइम को इन्वेस्ट नहीं करना आता हमें।
एक्चुअली वैसे भी हम लोग उस दौर में रह रहे हैं ना कि आप बटन क्लिक करते हैं और सारे काम हो जाते हैं, सारा कुछ सामने आ जाता है।
इंस्टेंटली फौरन हो जाए ना। तो अगर हम अपनी आदत ये बना लें कि फौरन कोई काम नहीं होता, जो भी काम होता है वो आहिस्ता आहिस्ता होता है, तरीके से होता है। अच्छा, अगला इंपॉर्टेंट स्टेप जो है, चौथा स्टेप जो है वो ये है कि कॉन्सिक्वेंसेस पे नजर रखें। जो अनवांटेड बिहेवियर है उसके साथ कॉन्सिक्वेंसेस कैसे आएंगे, गलत बिहेवियर के साथ इमीडिएट कॉन्सिक्वेंसेस कैसे होते हैं। You feel good, इसीलिए हम गलत बिहेवियर को बार बार करते हैं। गीबत करते हैं तो फौरन क्या लगता है, ठंड पड़ गई। बाद में, बाद में आपको एहसास होता है मैंने गलत काम किया। मीठा खाते हैं तो कैसा फीलिंग होती है, खुशी होती है,
बच्चों को डांट के हम इतना रिलैक्स हो जाते हैं।
ठीक है, रिलैक्स हो जाते हैं कि अच्छा हुआ मैंने इनको जरा सीधा किया।
स्क्रीन टाइम लेके फिर पता चलता है कि
हाँ जी, कि ओहो मैंने तो इतना टाइम वेस्ट कर दिया।
वेस्ट कर दिया।
जितने गलत अनवांटेड बिहेवियर्स होते हैं वो इसलिए रीइंफोर्स हो जाते हैं कि हम इमीडिएट जो प्लेजर हमें मिल रहा होता है हम उस पर बहुत ज्यादा कंज्यूम्ड होते हैं। हम कहते हैं सुकून तो मिलाना, और कई लोग इस तरह के जुमले बोलते हैं, छोटी छोटी खुशियां, ये मेरी छोटी छोटी खुशियां हैं, आप मुझे इस चीज से भी रोकते हैं, आप चाहते हैं कि जी मैं कोई इंजॉयमेंट ही ना करूं। अच्छा, मेरे पास इस तरह के बहुत केसेस अब आते हैं मदर्स के, यंग मदर्स के। वो क्या करती हैं कि ज़ाहिर बच्चे छोटे हैं, उन्होंने सारा दिन काम किया और हेक्टिक रूटीन, और फिर जब रात को उन्होंने नौ दस बजे बच्चों को सुलाया, उसके बाद वो सोशल मीडिया पे बैठती हैं और ढाई तीन चार बजे तक जागती रहती हैं।
वो कहती है जी मुझे अनवाइंड करने का टाइम ही नहीं मिलता, तो मेरी तो कोई ज़िंदगी ही नहीं है। तो वो फिर उसकी वजह से उनकी नींद भी पूरी नहीं होती, फिर अगले दिन वो इरिटेटेड रहती हैं, फिर हस्बैंड बच्चों के साथ भी उनके प्रॉब्लम्स बढ़ते जाते हैं, अपने इमोशनल प्रॉब्लम्स बढ़ते जाते हैं। तो नींद का बहुत बड़ा एक रोल होता है। कल भी कोई मुझे कह रहा था कि मुझे नहीं लगता कि आ, मेरे लिए वैसे तीन चार घंटे की नींद काफ़ी है। तो तो मैंने उनको कहा कि आप साइंस के खिलाफ बात कर रही हैं ना, और उस उस चीज़ के खिलाफ बात कर जो अल्लाह ने हमें जिस तरह बनाया, सुन्नत के खिलाफ भी आप बात कर रही हैं, ये तरीका है ही नहीं।
हाँ ऐसे भी लोग कहते हैं।
फिर किसी ने मुझे ये कहा कि नहीं लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रात को जागते थे। मैंने कहा वो तो तहज्जुद पढ़ते थे,
वो तहज्जुद का तो आखिरी पहर होता है, तो शुरू में तो वो सोते थे।
और ये एग्जैक्टली वो पहले सोते थे, फिर तहज्जुद पढ़ते थे, क़यामुल लैल करते थे, ये सब सूदिंग एक्टिविटीज हैं। अब वो वाला फॉर्मूला उठा के कोई भी काम वहां पे नहीं कर सकते। तो हमने ये देखना होता है कि वहां पे हम किस तरीके से ये वाले जो अनवांटेड बिहेवियर्स होते हैं उसके साथ अपने आप को एजुकेट करें। जैसे अगर आपको बहुत मज़ा आता है, लेकिन अगर आप डेली कोई आर्टिकल पढ़ते हैं कि अच्छा ये काम करने का क्या फ़ायदा क्या नुकसान है, तो उस वक्त आप उन बातों को याद रखें, उन बातों पे थोड़ी सी तवज्जो दें। और इसके लिए आपको ये भी करना होगा कि ऐसे लोगों को, ऐसी कंपनी को अवॉइड करना होगा जो आपको वो जो शॉर्ट टर्म कॉन्सिक्वेंसेस मज़े के मिल रहे होते हैं, प्लेजरेबल मिल रहे होते हैं, उनकी तरफ ना खींचें।
ऑल्दो कि हमें पता होता है कि कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं और ये भी पता है कि शॉर्ट टर्म मुझे खुशी मिलेगी और फिर मुझे अफसोस होगा, लेकिन समटाइम्स वो चीज़ आपके दिमाग से निकलती नहीं है।
हम्म।
You have to do it. ये मीठे वाली बात अगर हम करें, मैंने कहीं उसको दूर भी रखा हुआ है, छुपा के रखा है, लेकिन मुझे तो पता है ना कि वो चीज़ पड़ी हुई है।
हम्म।
उसके लिए जब तक मैं उठ के, हालांकि मुझे उठना बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन जब तक मैं उठ के उसको ढूंढ के उसको खा नहीं लूंगी, आए मुझे चैन नहीं आएगा।
इसका तरीका ये होता है, जैसे आपने मीठे की मिसाल दी, इस आपको फिर रीज़न ढूंढना है कि क्यों ऐसे हुआ। खाने के मामले में हो तो ये आपकी क्रेविंग है। अब आपने उस वक्त क्या करना है, अपनी क्रेविंग को सेटिस्फाई कर लेना है। इसीलिए आप देखिए एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि अगर कोई चीज़ ऐसी आपके सामने है और आपको बहुत क्रेविंग हो रही है, आप उसके शुरू में ही एक दो बाइट्स ले लें। जो लोग शुरू में बाइट ले लेते हैं वो अपनी क्रेविंग को नीचे ले आते हैं और वो थोड़ी चीज़ खाएंगे। लेकिन जो लोग अपनी क्रेविंग को रेजिस्ट करते रहते हैं तो क्रेविंग का साइज बढ़ जाता है। जहां आपने एक चम्मच लेना था, अब आप वो पूरा ब्राउनी खाएंगे या पूरा केक खाएंगे, पूरा आइसक्रीम का कप खाएंगे।
इसमें जब मैं ये डाइट का और ये सारा कर रही थी तो उस वक्त जो वो थी मुझे जो करवा रही थी वो मुझे कहती थी कि अब जब आपको भूख लग रही है ना तो आप कुछ खाएं, आप उस वक्त थोड़ा सा खा लें और आप वो चीज़ खा लें जो कि आपको आपके लिए अनहेल्दी ना हो या वो ना हो। और अगर आपको इस वक्त लग भी रहा है, आपका दिल करे, तो आप उसकी एक या दो बाइट ले लें। उससे ये होगा कि आपके वो जो फ़ौरन फ़ौरन जितना आप उसको प्रोलॉन्ग करती जाएंगी उतना ही वो ज़्यादा होता जाएगा और आप फिर उसका इतना ज़्यादा बड़ा पोर्शन खा लेंगी कि वो फिर आपके लिए उल्टा नुकसान दे।
दूसरा ये होता है कि अगर आपको बार बार ऐसी क्रेविंग होती है तो फिर आप उसका एनालिसिस करते हैं, पढ़ते हैं उसके बारे में कि इन बिटवीन जो पीरियड आता है उसमें मैंने चुप नहीं रहना, उसमें मैंने उन मसलों को हल करने की तरफ जाना है। फिर आप उसकी तरफ तवज्जो देते हैं कि उस चीज़ को कैसे मैंने ठीक करना है। इसी तरह आप देखें गीबत, गीबत यूजुअली हम क्यों करते हैं? हम किसी एक इंसान के साथ फ्रस्ट्रेटेड हैं, हमें उसके साथ रिलेशनशिप बिल्डिंग का मसला हो रहा है या हमारा दिल दुखा हुआ है, तो बजाय इसके कि हम किसी के सामने रैंडमली बैठ के बात करें, क्यों ना हम किसी एक्सपर्ट के पास चले जाएं या फैमिली में कोई ऐसा है या दोस्तों में ऐसा है जो हमें अच्छा मशवरा दे सके, हम सिर्फ उससे बात करें कि मुझे ये चैलेंज आ रहा है किसी एक इंसान के साथ, मुझे बताएं मैं क्या करूं। तो हम फिर उसको मैनेजेबल बनाने का, यानी कि उसका जो साइज होता है उसको ठीक रखने की तरफ जाते हैं। तो बाद में कह रही थी कि ऐसे दोस्तों को या ऐसी कंपनी को भी देखता देखते रहना चाहिए। जैसे देखिए आप डाइटिंग के लिए तो मैं खास तौर पे कहती हूँ, जिस दिन किसी को पता चल जाए ना आप किसी के घर बैठे हुए हैं और आपने कह दिया कि मैं ज़रा डाइट कंट्रोल कर रही हूँ, उनका मिशन बन जाता है, ज़िंदगी का एजेंडा बन जाता है कि आज आपको सारा कुछ खिलाना है। और कहते हैं नहीं आज तो आप सब कुछ खाएं, कल से डाइटिंग कीजिएगा। ये नहीं कहते कि हाँ ठीक है अगर आप नहीं खाना चाह रहे तो that's okay, it's your choice. तो हमें ऐसे लोगों में उठना बैठना चाहिए जो हमें उस चीज़ पे इनकरेज ना करें, गलत चीज़ पे नज़र रखनी चाहिए, अपनी कंपनी में ऐसे लोगों को शामिल कर लेना चाहिए। और इसी तरह से जो हमने रीइंफोर्सर्स की बात की थी, हमें देखना चाहिए कि हम कहाँ कहाँ उन रीइंफोर्सर्स से जब पॉजिटिव है या नेगेटिव है हेल्प ले रहे हैं। इसी तरह देखना चाहिए कि हम पनिशमेंट का लेवल क्या रख रहे हैं, कोई ज़्यादा तो नहीं कर रहे, अपने आप को तंग तो नहीं करना शुरू कर दिया हमने। ठीक है, अच्छा फिर इसके बाद हमारा पांचवा स्टेप आता है और वो ये है कि अब आपने जब बहुत सारे बाहर की चीज़ों को मैनेज कर लिया, अब आप डिजायर्ड बिहेवियर को या डिजायर्ड हैबिट को इस्टेब्लिश करना शुरू करते हैं। और दोबारा वही बात होगी, आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए मैंने किस हैबिट पे काम करना है। आपको ये पता होना चाहिए कि मेरे सोशली उस एनवायरनमेंट में कौन कौन मुझे हेल्प कर सकता है, वो रीइंफोर्सर्स कौन कौन से हैं। आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी कौन सी बातें या कौन से काम मुझे खुशी देते हैं, ताकि जो बातें उससे कनेक्ट हो सकती हैं मैं उनको शामिल करूं उसमें। अच्छा, इसी तरह आपको ये पता होना चाहिए कि कहाँ कहाँ मेरे वीक एरियाज हैं, उनसे मैंने अपने आप को कैसे बचाना है, वीक मोमेंट्स मेरे कौन से हैं, उनसे मैंने अपने आप को कैसे बचाना है। इससे क्या हो जाता है कि आप अपने उस बिहेवियर को और अपने आप को मॉनिटर करते रहना, कहीं ना कहीं अपनी उन बातों को आपने लिखते रहना है। जब आप लिखना शुरू कर देंगे तो फिर क्या हो जाएगा, अगेन वो काम आपके लिए जो है वो आसान हो जाएगा। और छठा स्टेप ये होता है, अपने आप के लिए कोई ना कोई रिवॉर्ड ज़रूर रखें, चाहे आपने सिर्फ ज़ुबानी अपने आप को शाबाश दे दी, या ये कि सीज़न चेंज हो रहा है और आपने अपने लिए कोई कपड़े ख़रीदने ही हैं, बनाने ही हैं, तो बजाय इसके कि वैसे ही कपड़े बनाएं, आप उसको अपने उस हैबिट के साथ अटैच करें कि जब ना ये मेरा तीन हफ्ते का टारगेट मैं अचीव कर लूँगी तो फिर मैं ये वाला ड्रेस जाके ख़रीदूंगी, क्योंकि हमने ना इन बातों को डिटैच किया हुआ है।
तो फिर क्योंकि हम जब दिल चाहता है खा रहे हैं, जब दिल चाहता है जो खरीदना है खरीद रहे हैं, जो दिल चाहता है एंजॉय कर रहे हैं, तो फिर हमें अपनी हैबिट्स को चेंज करना मुश्किल लगता है। लेकिन जब हम उनको अटैच करें कि I should be getting rewarded feeling कि मैंने ये काम किया है, जो डूएबल रिवॉर्ड होता है ना वो होना चाहिए। यानी आपको पता है कि वो पॉसिबल ही नहीं होगा तो फिर आप वो क्यों एक्सपेक्ट करती हैं ना, उसमें फिर आपको ये फीलिंग आएगी मैंने इतनी मेहनत की और देखो किसी ने एक्नॉलेज नहीं किया।
मैं तो किताब खरीदती हूँ और किताब पे लिखती हूँ कि ये मेरा उस चीज का रिवॉर्ड है।
मेरी स्कूल की ये हैबिट थी कि जब जिस दिन मेरा रिजल्ट आता था उस दिन वो ज़ाहिर है नंबर ठीक होते थे तो मैं स्टोरी बुक्स खरीदनी होती थी जाके।
तो बस ये स्टेप्स हैं और इनको जो है प्रैक्टिस करें ताकि वही बात है, यहाँ पे देखिए ना अपने आप को कितनी जगहों पे रोकना पड़ता है, कितनी जगहों पे अपने आप को येस और नो बोलना पड़ता है, उसी से फिर आप अपनी हैबिट्स को भी मॉनिटर कर सकते हैं। नहीं तो देखिए मैंने पर्सनली ये देखा है कि अगर आप अपने आप को येस और नो नहीं बोल सकते ना, अपने आप के ऊपर वर्क नहीं कर सकते, तो आप अपने इर्द गिर्द एनवायरनमेंट में किसी शख्स के ऊपर नहीं कर सकते।
और अपने आप पे सारी जिंदगी आपको वर्क करना है और जो जो एज आपकी बढ़ती है ज्यादा वर्क करना है।
ज्यादा करना है, एग्जैक्टली। जितना ज्यादा आप अपने पर वर्क करेंगे उतना ज्यादा आप हेल्दी रहेंगे, आप अपने प्रॉब्लम्स को मिनिमाइज करेंगे।
एग्जैक्टली।
नहीं तो आप अपने भी प्रॉब्लम बढ़ाएंगे और अपने इर्द गिर्द जो अफराद हैं उनके मसाइल को भी बढ़ाएंगे।